आप देख रहे हैं the Daily Show with Munir Memon. अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुनीर मेमन के साथ। पाकिस्तान की तारीख में एक और इंतखाबात देखे गए और ये इंतखाबात हुए N A two forty five के। N A two forty five के इंतखाबात के सिलसिले में जो कुछ मंजर आम पे नजर आया, या ये कहा जाए कि मंजर आम पे तो कुछ नजर ही ना आया, सड़कें वीरान थी, पोलिंग कैंप्स का सुनसान नजर आए और अवाम ने बड़ी तादाद में इस election को मुस्तरद कर दिया। एक ऐसे हलके में जहां पे एक कसीर तादाद आबादी बसती हो, वहां पे महज ग्यारह पॉइंट आठ परसेंट का वोटर टर्नआउट होना तो यकीनी तौर पे ये पाकिस्तान के मौजूदा जमहूरियत के निजाम के ऊपर एक बदनुमा दाग होगा। इसके अलावा अगर ये भी बात की जाए कि पाकिस्तान में जो बाई इलेक्शंस होते हैं उसकी तारीख खास तौर पर कराची जैसे शहर में अच्छी नहीं रही, लेकिन इसके बावजूद इतवार के रोज ये इलेक्शंस का हो जाना और इसके नताइज इस तरीके से आना, क्या ये एक्सपेक्ट किए थे या नहीं? आज हम प्रोग्राम इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे। हमें कुछ ही देर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के विनिंग कैंडिडेट जनाब महमूद मौलवी साहब ज्वाइन करेंगे और हमें इस वक्त जो ज्वाइन करें साहब स्टूडियोज में, मैं उनका तारुफ कराता चलूं। हमें ज्वाइन करें जनाब जहांगीर सैयद साहब, सीनियर साहब एनालिस्ट हैं और बड़ा जबरदस्त बेबाक तज्जिया देते हैं। जहांगीर साहब, आपको खुशामदीद करते हैं प्रोग्राम में। और साथ में हमें ज्वाइन करें जनाब सलमान अहमद साहब, बड़े खूबसूरत अंदाज में, नपी तुले अंदाज में जो गुफ्तगू करते हैं, जो, जो अपना तज्जिया पेश करते हैं, यकीनी तौर पे वो भी सुनने से ताल्लुक रखता है।
जी बहुत
जहांगीर साहब, स्टार्टिंग फ्रॉम you, कल इलेक्शंस में क्या हुआ?
जी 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 यही तो एक सवाल है कि कल election में हुआ क्या। अब तमाशा आप ये देखें तो तमाशा इतना बड़ा था, आमिर लियाकत की जगह था, उसने पचपन हजार वोट लिए थे और वो जीत गया था। ठीक है, अब उसी की पार्टी का दूसरा आदमी आता है, वो उनतीस हजार वोट लेता है और जीत जाता है, और पाँच लाख पंद्रह हजार वोट वोट का ये कॉन्स्टिट्यूशन है। जो ये जब आपका हल्का इतने का है और उसके अंदर आप बारह बारह फीसद भी लोग वोट कास्ट नहीं हुए हैं, तो फिर उसको आप ये कहें कि हुआ क्या है भैया, कुछ नहीं हो पाया।
ग्यारह पॉइंट आठ। हाँ,
और बल्कि एक बहुत बड़ी गहरी पैगाम इसमें छुपा हुआ है सारी एक्सरसाइज में कि ये जो बारह पार्टियों का कुनबा है, जिसमें एम क्यू एम भी बहुत फ़आल नज़र आती है और वहाँ से टूटी और यहाँ से निकली, डूबी निकली का जो तरीक़ा है, उसके अंदर आप ये देखें कि इन्होंने क्या किया। इन्होंने एक एक तरीक़ेकार मुकर्रर किया था कि जो पिछले अट्ठारह के election में जो दूसरे नंबर पे आएंगे उसको जो है वो सीट उस पार्टी को दे दी जाएगी।
हम्म
लिहाजा ये दूसरे नंबर पे थे, तो इनको ये सीट दे दी गई एम क्यू एम को। अब कितना सियाना तरीके से जो है ना, कहते हैं ना बारीक कतरना, इन इनके इत्तेहादियों का खेल देखिए आप। उसको आपने सीट दे दी, उसको हिमायत दे दी, उसमें जमीयत उलमाए पाकिस्तान भी है, उसमें पीपल्स पार्टी भी है।
सर मैं, मैं ये ये इस वक्त मनाजिर भी देखे जा रहे हैं। एम क्यू एम का कल जो पोलिंग कैंप था ना, उसके ऊपर हर तरह का झंडा नजर आ रहा था कि एम क्यू एम की सियासत के लिए आगे चल के बड़े सारे सवालात खड़े करेगा।
ये खुशफहमी है साहब या तो गलतफहमी उनकी। उनके पीछे था क्या, झंडे उन्होंने खुद लगा रखे थे, अपने खर्चे पे जो है सजा रखी थी दुकान। उनको किसी ने, ये पार्टी अगर आती है उनकी हिमायत में खड़ी होती है, अपने डाई हार्ट सबके पास लोग होते हैं, कारकुनान होते हैं, इशारा करने की देर है तो क्या मजीद वो पचास हजार या पच्चीस हजार वोट नहीं ला सकते थे? इन्होंने जो कहते हैं ना बल्ली चढ़ा दिया, उन्होंने ये किया कि उसको कहा कि लीजिए, हम क्यों बदनाम हो, ये भी बड़ा अच्छा मौका है, और शर्त भी यही है। सब ने उनको कहा कि आपकी सीट है। और अब वो जो सूरत हाल थी, जो इमरान खान की पार्टी है उसको एक एज हासिल इस वक्त पुरजोश तरीके से उसने उबाल पैदा किया है और लोगों को अट्रैक्ट किया है और एक बड़ी पार्टी के तौर पर नज़र आता है। अभी उसकी तो उसकी तो गिरफ्तार भी कर चुके होते, बहुत चीज़ें हो चुकी होती हैं, लेकिन जिसके पीछे अवाम होती है उसको नहीं।
जावेद साहब, मैं गिरफ्तारी के ऊपर आता हूँ, लेकिन मुझे एक बात बताएं, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट इस वक्त पी डी एम की हिमायत हिमायती है, इनके पी डी एम के साथ मौजूद है। कल ये खबर आती है कि जो बिजली के निर्ख हैं उस पर इजाफा कर दिया जाता है, ये जानते हुए कि अगले रोज election है और एक बड़े election है, इस एतबार से कि अगर कल मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जीत जाती तो शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिस वेव की बात करती है वो वेव टूटती हुई नजर आती, जिसकी कोशिश की भी गई कि इलेक्शंस को पहले एक जुलाई के मत से मुल्तवी करके अगस्त तक पहुंचा दिया गया। अब ये जरा समझिए ना,
ये एक एंगल आपका बड़ा वाइटल है कि ये भी उस दौरान में दो दिन बाद भी
हाँ। सर क्यों क्यों निर्ख बढ़ाया गया बिजली के?
उसकी वजह ये है कि
ये ये जानते थे कि अवामी रद्द-ए-अमल आएगा, इनकी पार्टी के खिलाफ आएगा,
तो बढ़ती रहेंगी, इसी स्लैश आउट होगा, कोड़े लगेंगे, अवाम की पीठ पर यही सब कुछ होगा, किसी की कोई जो है रोकने वाला नहीं है। और ये अब वही मैं आता हूँ कि न्यूट्रल तो न्यूट्रल रहे, तो तुम लोग सियासी पार्टी हो और तुम्हारा एक ही दुश्मन सियासी दुश्मन है, वो इमरान खान है, तहरीक इंसाफ है। तुमने उसके साथ ही न्यूट्रलिटी की, उसके साथ ही जो है तुम गैर जानिबदार हो गए। ये गैर जानिबदारी तुम्हें आम election में मालूम होगी कि गैर गैर जानिबदारी की सजा क्या मिली, इससे पुअर रिजल्ट आएगा।
पुअर रिजल्ट आएगा सर, छह सीटों पे सिमट के रह गई एक जो कि कराची में अक्सरियत रखती थी सर, आज पांच से छह सीटों पर रह गई सर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट।
इससे भाई देखिए ना पहले इत्तेहाद जैसे के कौन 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 मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की बात ये है, मुत्तहिदा कौमी मुत्तहिदा उसमें पता नहीं क्यों लगा हुआ है। और कौम, अच्छा आप ये बताइए, उसमें तीन लोग हैं, तीन हैं जो मुत्तहिदा के टूटे हुए हैं, और तीनों ने अपनी शिकस्त भी कबूल की है और ये भी बताया कि ये तो तमाशा है, ये तो सब वक्त की बात है, ये तो गुब्बारे में हवा भरी है, ये निकल जाएगी।
मुत्तहिदा नहीं सर,
इसी की यही वो गलतियां होती हैं या खुशफहमियां होती हैं जिसकी बुनियाद पे सियासी गलतियां बहुत बड़ा ब्लंडर बन के आती हैं और पार्टियों को बर्बाद कर देती हैं।
ये बड़ा इंपॉर्टेंट है,
इन्हें होश के नाखून लेने चाहिए, इनको देखना चाहिए कि डेढ़ साल इन्होंने ले लिया है और इनका एक एक कदम जो है लड़खड़ाता हुआ नजर आ रहा है।
ये ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। मैं चाहूंगा सलमान साहब इस पर आप भी कमेंट करें कि कल जो इंतखाबी नताइज आए, जरा ये नताइज को जरा देखें तो ये नताइज खुद एक तस्वीर पेश करते हैं, एक ऐसा मंजर पेश करते हैं जिससे कोई नजरें नहीं फेर सकता। अगर नंबर्स की बात करें, महमूद मौलवी साहब ने तकरीबन उनतीस हजार चार सौ पिचहत्तर वोट्स लिए, साथ में जो उनके बाद सेकंड नंबर पे आए वो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के थे, लेकिन जो डिफरेंस है वो बहुत बड़ा है। मोईद अनवर साहब ने महज तेरह हजार एक सौ तिरानवे वोट लिए। टी एल पी जो कि अपने आप को बहुत स्ट्रांग समझ रही थी और हमें कहीं ना कहीं लगा भी एक वक्त तक कि T L P tough time दे सकती है, उससे दस हजार से भी कम वोट्स मिले और उसकी जो आ, कुल तादाद में बताऊं तो नौ हजार आठ सौ छत्तीस वोट्स पड़े। इसके बाद एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि पी एस पी होगी, लेकिन डॉक्टर फारूक सत्तार साहब फोर्थ नंबर पे एज ए इंडिपेंडेंट कैंडिडेट आए। ये उन्होंने बताया कि आज भी पी आई बी के इलाके में उनका एक स्ट्रांग होल्ड है और इस पूरे N A to forty five में पी आई बी एक ऐसा एरिया था जिससे फारूक सत्तार साहब को वोट दिया और एक बड़ी अमाउंट में वोट दिया, जिसमें साढ़े तीन हजार तक वोट इनको पड़ते हुए नजर आया। और जबकि पी एस पी को जो वोट पड़े वो बहुत बहुत कम तादाद में पड़े। तो ये बड़ा सवाल है सर ये तमाम तर सियासी जमातों के लिए।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इस election में आ, कुछ पार्टियां जो मैं समझता हूँ बहुत अच्छा पार्टिसिपेट कर सकती थी, उन्होंने हिस्सा नहीं लिया और बड़ी ब्लंडर मिस्टेक की, ख़ासतौर पे जमात इस्लामी ने। I am sure कि पिछले उसमें भी उसने बाइकाट करा था और मोर देन फिफ्टी थाउजेंड उसने वोट लिए थे, और अभी अगर वो हिस्सा लेते तो शायद वो दूसरे नंबर दूसरे नंबर पर होते।
वेव भी थी जमात इस्लामी के पास, कराची में जरूर वेव थी।
यस, क्योंकि जो नैरेटिव इस वक्त वो फॉलो कर रहे हैं जमात इस्लामी वालों, कल उनकी एक रैली भी थी, तो वो मेरे ख्याल है इस वक्त शायद दूसरे नंबर पर आ जाते। तो इस election में लो टर्न आउट रहा है, यकीनन ये बात दुरुस्त है। इसकी बहुत सारी वजूहात हैं। एक तो ज़ाहिर एक ट्रेडिशनली हमारे मुल्क में जब भी ज़िमनी इंतखाबात होते हैं कुछ लोग दिलचस्पी नहीं लेते हैं, एक बात। दूसरी बात, उस हल्के की नौइयत भी कुछ इस तरह की है कि अक्सरियत कुछ जिन इलाकों एरियाज़ में होती है तो वो बाहर निकलती नहीं। इसके अलावा एक और भी वजह है कि पी टी I पे लोगों का एतमाद इस तरह से नहीं है कि हो सकता है पी टी I इसी साल election के लिए कोशिश करे और ये लोग दोबारा रिज़ाइन कर दें।
हम्म
तो ये भी एक लोगों में था कि हम अभी इतनी मेहनत करें और उसके साथ साथ जो है वो फिर दोबारा से वो election पर जाएं। जो जो मीडियम टाइप के जो लोग होते हैं वो थोड़ा सा साइड लाइन पकड़े होते हैं। इसके अलावा एम क्यू एम और P D M, M Q M को हम अलहदा ले लेते हैं, पी डी एम की परफॉर्मेंस आपके सामने है, बताने की जरूरत नहीं।
वैसे एम क्यू एम को अलहदा मत लें, पी डी एम के साथ ही ले लें एक साथ।
यस, मैं दोनों को इसलिए अलहदा बता रहा हूँ कि इस वक्त एम क्यू एम यकीनन यहाँ पे आती रही है, ट्रेडिशनली उनकी सीट है। पी डी एम की तो परफॉर्मेंस अच्छी है ही नहीं, अप टू the mark नहीं है। लेकिन एम क्यू एम की इटसेल्फ जो है एज ए, क्योंकि वो कौमी असम्बली में भी, सूबाई असम्बली में भी थे, वहाँ की परफॉर्मेंस और उसके साथ साथ जो उनका मेयर भी कराची में रहा है उसकी परफॉर्मेंस को अगर हम देखते हैं तो बिल्कुल भी अप टू the mark नहीं है। तो इसमें कोई हैरत की बात नहीं है। हैरत की बात यह है कि उन्होंने जो वोट्स लिए हैं वो खासे कम लिए हैं, बड़े मायूस कुन वोट लिए हैं। मैं समझता हूँ एम क्यू एम को अपनी पॉलिसीज़ पर नज़र सानी करना होगी और अगर बल्दियाती election जब सर पे आ रहे हैं उस पर यकीनन इस election का असर पड़ सकता है। तो एम क्यू एम को जो भी उसकी खामियां हैं उसको यकीनन उसको एड्रेस करना चाहिए।
आपको लगता है कि ये election के जो नताइज आएंगे इसके बाद एम क्यू एम अपने फिर से ब्लैक बोर्ड पे जाएगी, वर्किंग करेगी और फिर बल्दियाती इंतखाबात चंद ही रोज में एज पर शेड्यूल तो कहा जा रहा हो जाए, लेकिन अब मुश्किल भी नजर आती है क्योंकि खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ऑलरेडी एक बयान दे चुके हैं, इससे तासुर ही जा रहा है कि शायद एम क्यू एम बल्दियाती इंतखाबात का बॉयकॉट कर सकती है। ऐसी सूरत में एम क्यू एम कराची जिसका एक हब है और ओनली कराची बेस्ड पॉलिटिक्स अगर मैं कहूं तो ज्यादा इसमें एम क्यू एम की तरफ से नजर भी आती है। अगर आज कराची से एम क्यू एम के पोलिंग एजेंट्स की तस्वीर है जिसमें ए एन पी का फ्लैग हो, जिसमें पीपल्स पार्टी का फ्लैग हो, जिसमें जे यू आई का फ्लैग हो और पता नहीं कितने सारे रंग बिरंगी झंडे उसमें नजर आए, एम क्यू एम का अपना नजरियाती कारकुन जब उस पोलिंग बूथ को देख रहा होगा तो क्या वो वोट डालने निकलेगा? और फिर एड ऑन करें जो कुछ इंस्ट्रक्शंस लंदन से आई वोटर्स के लिए, वो एक अलग मामला है।
डेफिनेटली बिल्कुल मैं समझता हूँ एम क्यू एम को बल्दियाती election लड़ने से पहले सोचना चाहिए, आया वो election लड़ें या ना लड़ें, ये उन्हें सोचना चाहिए। काफ़ी कम टाइम है, मेरा ख्याल है मेरा इशारा आप समझ गए होंगे। और उसके साथ साथ आपने लंदन का इशारा किया, यकीनन it is one of the major factor इस पूरे एपिसोड में, यकीनन वो भी एक फैक्टर हो सकता है। हाउएवर पी टी आई को जो नैरेटिव हासिल है, ना सिर्फ कराची बल्कि उन्होंने पंजाब में भी लैंडस्लाइडिंग विक्ट्री हासिल करी है और इस वक्त P T I momentum is carry on और इस वक्त जो जलसे पी टी आई के पूरे पाकिस्तान में हो रहे हैं तो लोगों की एक्सपेक्टेशन एक बन गई थी और ये लग रहा है कि पी टी आई आगे भी एक अच्छी विक्ट्री ले सकती है।
momentum carry on हो चुका है।
लिहाजा पी टी आई का एक नैरेटिव का भी एक इसमें अमल दखल।
जहांगीर साहब, मैं चाहूंगा एड ऑन करना चाह रहे हैं, जमात ने पार्टिसिपेट क्यों नहीं किया? ये सलमान साहब का सवाल बड़ा वैलिड है। वेव थी, अगर पार्टिसिपेट हो जाता तो कराची के बल्दियाती इंतखाबात में जमात इस्लामी को एक एज हासिल हो सकता था, क्यों नहीं किया?
सर देखिए, सलमान साहब से बड़े अदब के साथ मैं अर्ज़ कर दूँ कि जो एम क्यू एम ने गलती की और आज ये दाग लेके वो election में जाएगी कि वो हार चुकी है। और एक
सर हार फिर समझ आती है, जो डिफरेंस है वो बहुत बड़ा है।
आप उसको ये कहना, जब ये ये अप टू the mark कह रहे हैं, अप टू the mark के तो बहुत करीब करीब, अप टू the mark नहीं है, बियॉन्ड the mark है, जो ना फार the mark है, मार्क है ही नहीं और कुछ भी नहीं है। आप अप टू the mark करके बहुत संभल के कह रहे हैं, दिलजोई के खाने में आता है अप टू the mark कहना ऐसे मौके पर। एक बात, और जमात इस्लामी ने ये फैसला किया कि अगर ये जीत लॉस भी तो कर सकते हैं ना, उसके इम्कानात बहुत हैं, इतने सारे नजर आ उनको आ रहे थे। और वो जो इश्क इश्क नहीं, स्ट्रेटेजी हो सकती है।
आपको लगता है जमात इस्लामी डर ये हार की वजह से नहीं किया?
मैं क्यों कहूं कि भाई वो डर गए और लड़ गए, जब मैदान में नहीं उतरे उसको क्या कह देंगे वो डर गया है, और जो मैदान में उन्होंने क्या असर किया, उनके गिरवान कहाँ है, और जो ये जो चीप पर जीप से नमूने नजर आ रहा है। अब ये वो एक ये खेलना चाहते हैं कि हम तो इस गन में पड़े नहीं, ये जो कुछ हुआ वो उसको भी नहीं मानते, वो तो किसी को मानते नहीं, वो तो तहरीक इंसाफ से भी जो है वो बदगुमान है और खुशगुमान इनसे भी नहीं है। उन्होंने अपने जो है इज्जत सादात जिसे कहें तो वो उन्होंने बचा के एक किनारा लिया है और अपने हदफ पे रहें, उसकी तरफ लड़ेंगे, खुदा करे उनको फोकस दें।
फोकस्ड है, अपने आप को डाइवर्ट नहीं किया और कोशिश यही है कि फोकस रह के कराची में जो बल्दियाती इंतखाबात हैं उसमें एक ऐसा अपनी छाप छोड़ी जाए जिससे जमात इस्लामी जो कि काफी सारे स्टिग्मास का इस वक्त शिकार है, काफी सारे सवालिया निशान से गुजर रही है, उन सवालिया निशानों को हल करते हुए जा सकें।
हाँ,
यहाँ पे प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं। ब्रेक के बाद इंशाल्लाह हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के विनिंग कैंडिडेट महमूद मौलवी साहब ज्वाइन करेंगे। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे।
आप देख रहे हैं the Daily Show with Munir Memon. आप देख रहे हैं the Daily Show with Munir Memon.
Programme में आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहते हैं। जिससे ब्रेक पे जाने से पहले मैंने आपसे कहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के विनिंग कैंडिडेट महमूद मौलवी साहब हमारे साथ ज्वाइन करेंगे और महमूद मौलवी साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। महमूद मौलवी साहब, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। एक कॉम्प्रिहेंसिव विन रहा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और आपकी जो काफी दिनों की एक कैंपेन थी उसका आप समर मिलता हुआ नजर आया आपको।
Thank you.
तो सर अब ये बताएंगे कि अब क्या होने जा रहा है। कल आपके लिहाज से वोटर टर्नआउट कम था, अगर ये वोटर टर्नआउट बेहतर होता तो ये मार्जिन जो नजर आ रहा है और वसी हो सकता था।
ये बिल्कुल और वसी होता और मेरे ख्याल से देखें परसेंटेज वाइज ये पूरे हल्के की नुमाइंदगी थी, ठीक है ना।
हम्म
और उसी हिसाब से देखें जो वोटर टर्नआउट है फोर्टी नाइन परसेंट कुछ है और ठीक है ना ओवरऑल।
ट्वेल्व परसेंट है अगर excuse me अगर
sir eleven point eight percent.
नहीं, इलेवन पॉइंट एट percent है, मगर हमारे जो विनिंग है out
इलेवन
ji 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 okay
of that eleven point,
वो डिफरेंस पे बात कर रहे हैं।
डिफरेंस, जी जी जी
हाँ, वो फोर्टी नाइन परसेंट है, ठीक है ना।
जी
तो इसका मतलब ये है कि टेक्निकली we मतलब वन अगेंस्ट ऑल हो गया ना, ऑल अगेंस्ट वन।
सही बात, एग्री।
हाँ
तो, तो महमूद साहब ये ये क्या जरा सिनेरियो समझाए ना कि कल शाम को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कराची में एक बड़ी जीत हासिल करती है, शाम में इस्लामाबाद में बनी गाला से इतलात आ रही होती हैं कि वहां पे खान साहब के गिर्द गिर्द घेरा तंग हो रहा है, फिर शहबाज गिल के हवाले से इतलात आ रही होती हैं, फिर केसेस के मामला सामने आ जाते हैं। ऑल ऑफ the sudden ये खबरें क्यों इतनी एक के बाद इवेंट्स नजर आ रहे हैं हमारे सामने?
भैया, मैं मुझे जो है मीडिया का इतना नहीं पता, मगर अब खबरें तो काफी जगहों से आती रहती है, इसके ऊपर मैं इसकी तो इसके ऊपर खबरों पर कमेंट नहीं कर सकूंगा।
बट सर कल कल जो कुछ हुआ हमने देखा इस्लामाबाद में, आ, वो तो चीजें एविडेंट थी ना, वो तो सामने नजर आ रही थी, कोशिश तो की जा रही थी कहीं ना कहीं।
नहीं,
हाँ, मगर देखें, अब भी मैं कहूँगा इंशाअल्लाह वुड बी बेटर now, चीजें बेहतरी की तरफ।
और और महमूद साहब ये बताएं कि कल के जो नताइज आए, आ, कल पहली दफा काफी अरसे बाद ये नजर आया कि हारने में से किसी भी शख्स ने इस बात का गिला नहीं किया कि जो वोटिंग के नताइज हैं वो उनके उनके एतबार से सही नहीं थे, वोटर वोटिंग के प्रोसेस में गड़बड़ी हुई। तो you think कि ओवरऑल एक अच्छे माहौल में इलेक्शंस हो, होते, होते हुए नजर आए?
ये ये बहुत अच्छे माहौल में हुआ और मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि हमारे सारे election ऐसे हों। और कल एक बहुत खूबसूरत बात हुई कि एक इशू के ऊपर कहीं धमकी हो रही थी, ठीक है ना, एक पोलिंग मतलब बूथ के ऊपर, और हमने उसको हाईलाइट किया और उसके बाद फौरन,
जी। जी, फॉर्म पैंतालीस इजरा कर करने की कोशिश की जा रही थी जो,
हाँ बिल्कुल ठीक है ना, और उसके ऊपर फौरन election कमीशन एक्टिव हुई, वो वहां पहुंचे और उन्होंने सस्पेंड किया और अपना इकरार किया कि हाँ ये गलती हो रही थी, और बाकी पार्टियों ने भी अग्री किया। लेकिन हाँ, वरना होता ये कि हम कहते नहीं कि हमने हमारा आदमी सही, आप गलत बोलते हैं, अग्री करके और उसको वहीं पे हमने दफना दिया इशू को एंड सॉर्टेड आउट हुआ।
और वो एक घंटे के जो वक्फा दिया गया उसमें वो चीजें फिर कंट्रोल में भी आई।
बिल्कुल। और मेरा कहना है कि हमेशा ऐसी चीजें ऐसी होनी चाहिए अगर हम चाहते हैं कि हमारा election फ्री एंड फेयर हो और मुल्क तरक्की की तरफ जाए।
सलमान साहब, बड़ा इंपॉर्टेंट election था, एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि कुछ बदअमनी के वाकयात भी होते, लेकिन महमूद मौलवी साहब जिस तरीके से फरमा रहे हैं कि ऑल वेंट वेल स्मूथली सारा प्रोसेस होता हुआ नजर आया।
या आ, सबसे पहले तो कॉन्ग्रेचुलेशन टू मिस्टर महमूद मौलवी साहब, और एक कॉम्पिटेंट पर्सनैलिटी, हमें बड़ी खुशी है। यकीनन आगे आके कराची के जो दरपेश मसाइल हैं उनको हल करने में काफ़ी अपना किरदार अदा करेंगे। लेकिन मैं ये पूछना चाहूँगा, क्या मुमकिन है हमारी ये असम्बलियाँ अपनी मुद्दत पूरी करें? और अगर सपोज़ नहीं करने का चांस है तो किस तरीके से स्ट्रेटेजी बनाई जाएगी। हाउएवर इसके साथ साथ यकीनन कल के election मिसाली election इस सेंस में थे कि कोई बदअमनी का वाक़या नहीं हुआ, बड़ी स्मूथ पोलिंग हुई, कोई धांधली का एक भी हमने रिपोर्ट नहीं देखी। टेलीविज़न मीडिया बिल्कुल पुरसुकून रहे। इससे कबल जो एक ज़िमनी election हुए थे उसमें तो काफ़ी मीडिया एक्टिव था, काफ़ी गड़बड़ खून रेजी के वाक़यात हुए थे।
खून रेजी के वाकयात नजर आए उसमें तो
हालांकि यहाँ पे तकरीबन तमाम पार्टियाँ पार्टिसिपेंट्स थीं।
कुछ छोटी मोटी झड़पें हल्की फुल्की नजर आई, नोक झोंक जो कि सियासी अमल का हिस्सा होती है। लेकिन लेकिन महमूद साहब, ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है।
डेफिनेटली।
आ, कहने को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक सौ पच्चीस रेजिग्नेशन इस वक्त स्पीकर के पास मौजूद हैं। यहाँ पे वो एक इस्तीफा एक्सेप्ट करते हैं, वो आप सीट जीत जाते हैं, फिर वो इस्तीफा एक्सेप्ट मजीद करते हैं, फिर वो आप लोग election की तैयारी करते हैं। तो ऐसे सिनेरियो में अब आपको क्या लग रहा है कि ये election का प्रोसेस कब तक चलता रहेगा? ये एक अन
देखिए देखिए मैं जो देख रहा हूँ, क्योंकि देखें ये चीजें काफी मेरे ख्याल से इशू सेंसिटिव हो गया है और लग ऐसे रहा है जो हालात जा रहे हैं कि जनरल इलेक्शंस मुझे काफी नजदीक नजर आ रहे हैं।
अच्छा,
ये मैं आपको बता दूं कि और मेरा ख्याल से काफी लोगों को ये इसके ऊपर बहस भी हो चुकी है और नजर आ रहा है कि जनरल इलेक्शंस की तरफ हम बहुत जल्द चले गए।
ये बड़ा इंपॉर्टेंट। जहांगीर साहब, आप सुना महमूद मौलवी साहब बड़े कॉन्फिडेंट नजर आ रहे हैं कि जनरल इलेक्शंस की बात की जा रही है अब तो।
जी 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 सलमान, हमारे शरीक मेहमान सलमान साहब ने अभी तवज्जो दिलाई कि पिछले election में आपने पचास से पचपन हज़ार वोट हासिल किए थे एक नाज़िमाबाद से, ये बड़ी अच्छी बात है।
जी,
लेकिन यहाँ मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद ये कहीं ना कहीं एहसास कमतरी हो रहा हो कि यार पुराने जो हमारा था आखिरी उससे भी कम वोट जी एक, हाँ नहीं, मसला ये है कि इकहत्तर हज़ार वोट पिछा ये नए इंक्लूड हुए हैं इसमें, थोड़ा थोड़ा जो ना इतने कम मार्जिन से आपस में आपने देखा कि वो इतना पीछे रह गया, हम इतने पीछे रह गए, फोर्टी फोर्टी नाइन का जो है इम्प्रेशन आ गया।
बट बाई इलेक्शंस और जनरल election में फर्क तो होता है ना जहांगीर साहब। हम्म
लेकिन मैं उनकी भलाई में, उनकी खैरख्वाही में ये कहना चाहता हूँ कि इन चीज़ों से, इस खुशफहमियों या गलत फहमियों से बार बार कह रहा हूँ मैं, ये ये निकले ताकि वो लोग जो हैं वो आहिस्ता आहिस्ता, जिस तरह उनके पास तो टाइम भी है, आप ज़रूर ही क्लेम करें कि वो election जो है एक साल में हो जाएगा, लेकिन उनकी नीयत बता रही थी कि डेढ़ साल से पहले नहीं जा सकते और मज़ीद तीन
हम्म हाँ, और, और अभी जो तीन सिलेक्शंस कराची में मजीद आने वाले हैं, ये भी बड़ा सवाल है कि महमूद साहब, क्योंकि इस वक्त हमने देखा कि एन ए टू फोर्टी फाइव की पूरी election कैंपेन आपने ग्राउंड पर रह के खुद मॉनिटर की और उसको लीड किया एक तरीके से।
जी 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 इसमें
अब तीन इलेक्शंस मजीद आ रहे हैं, इसमें खान साहब खुद एज ए कैंडिडेट पार्टिसिपेट करेंगे और खान साहब यकीनी तौर पे ये भी इतलात हैं कि कुछ दिनों बाद कराची का दौरा भी कर सकते हैं और उन्होंने अपने जलसों में इस बात का ऐलान भी किया। आपको लगता है कि जब खान साहब खुद कराची आएंगे, जलसे करेंगे और पूरी election कैंपेन को लीड करेंगे, तो ये जो विक्ट्री मार्जिन होगा वो आने वाले इंतखाबात में मजीद बढ़ बढ़ सकता है?
उसका तो एक ही जवाब है कि हाँ बढ़ेगा।
जी बिल्कुल, देखिए ये मैं कहूँगा कि ये तो मैं आवाम से भी कहता हूँ, और अगर मेरे ख्याल से कोई आठ दिन पहले का मेरा स्टेटमेंट भी है और मैं किसी मीडिया चैनल पर बात कर रहा था, जो मैंने बड़े वाज़ेह तौर पे कहा था कि ऐसा कोई कानून आना चाहिए, और मैं अपने लिए भी कहता हूँ क्योंकि देखें ये जो
आपने हमारे प्रोग्राम में क्या कहा था महमूद मौलवी साहब के एक मिनिमम वोटिंग रेशियो का कानून होना चाहिए।
बिल्कुल उसकी वजह देखें, जीतने वाले को भी मैंने उस वक्त भी ये कहा था और आज भी ये कह रहा हूँ कि जीतने वाले को मजा नहीं आता और उसको वो अथॉरिटी फील नहीं होती।
मुतनासिब।
उसकी वजह ये देखें, आज मैंने जो तीस हजार वोट लिए ना, तीस हजार वोट का मतलब है चार परसेंट रफली जो है ना चार परसेंट।
जी जी।
अब अगर आप चार परसेंट के वोटों से जीते हैं तो उसमें आप ये नहीं कह सकते हैं कि जी आप टेक्निकली देखें ना, आ, आ, जिसको बोलते हैं ना कि एक तो आदमी election लड़ रहा है तो उसको जरा एक फीलिंग होती है कि यार ये तो टोटल चार परसेंट की मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ उस हल्के में, जबकि होना चाहिए कि मेरा एक व्यू है कि मिनिमम पचास परसेंट तो होना चाहिए जीतने वाले।
जी जी हम्म और और महमूद महमूद साहब ये भी जरा बताएं कि कल आपकी एक तरीके से मदद भी की गई फेडरल Government की जानिब से, बिजली के निरखों में इजाफा, इससे पहले पेट्रोल के निरखों में इजाफा, उससे पहले फिर बिजली के निरखों में इजाफा। आपको लगता है इससे ज्यादा बैरूनी मदद क्या मिल सकती थी आपको अपने ऑपोजिशन से?
नहीं देखिए, मुझे तो अल्लाह का फजल तरफ से जिसको आप कहें, मगर देखिए तो मैं मदद
सर फैक्टर तो था ना सर, अवामी फैक्टर तो है ना सर ये।
अवामी फैक्टर से, मगर मैं बता, ये अवाम के लिए, अवाम बहुत तकलीफ में है। और हालांकि देखिए ये मैं इस वक्त जो अपोजिशन से ही कहूँगा कि इन चीज़ों पे इनको बहुत गौर व फिक्र करना चाहिए, क्योंकि ये महंगाई अवाम से अब बर्दाश्त नहीं हो।
हम्म
ये this can go for a disaster, और ये जो है ना बहुत मुश्किलों में लोग हैं और ये सहते सहते थक ना जाए, मैं ये लफ्ज इस्तेमाल।
ये बड़ा इंपॉर्टेंट सलमान साहब, मैं चाहूंगा आप इस पर जरूर एड ऑन करें ताकि।
बिल्कुल, ना सिर्फ महंगाई, मैं समझता हूँ कि पी टी I Mahmood मौलवी साहब भी रियलाइज़ करेंगे और अभी आगे मज़ीद election होंगे, जो लग ये रहा है हवा जिस तरह है तो पी टी I की तरफ जाएंगे तो, लेकिन चैलेंजेस काफ़ी हैं, माशी फ्रंट पर भी हैं, समाजी फ्रंट पर भी हैं और यकीनन पी डी एम की जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ख़राब रही है। इसकी बुनियादी वजह है कि आज पी टी आई जो है वो उसकी आप कह सकते हैं कि स्ट्रेंथ ज़्यादा नज़र आ रही है। तो ये चैलेंजिंग इशू रहेंगे और मैं यही चाहूँगा कि अगर आप बेटर स्ट्रेटजी अगर आपके जहन में आप समझते हैं इसको चैलेंजिंग इश्यूज हैं, किस तरीके से आप इसको जो है टारगेट करें।
और और एक चीज और भी एड ऑन कर देते हैं महमूद साहब कि आप देख रहे हैं कि इस वक्त जो आ, हम देख रहे हैं कि मीडिया के ऊपर इश्यूज हैं, जर्नलिस्ट के ऊपर इश्यूज हैं, एंकर पर्सन अपनी बात अपनी अपना अपनी राय का इजहार खुल के नहीं कर पा रहे। और कल जिस तरीके से दो इंसिडेंट्स हमारे सामने पेश आए, आपको लगता है कि ये जो सिनेरियो मजीद मुल्क की मुआशी सूरत हाल को और मौजूदा अमन अमान की सूरत हाल को भी डेंट डालेगा? आ, कल खान साहब की गिरफ्तारी की जैसी सिर्फ रूमर ही चलनी शुरू हुई तो पूरा मुल्क एक तरीके से बेयकीनी की कैफियत का शिकार हो गया। अभी election होंगे, खान साहब election कंटेस्ट करेंगे, फिर ये सारे मामला देखे जाएंगे, तो उसका कोई तो नतीजा, कोई तो हल होता हुआ नजर होना चाहिए ना कि देर पा अमन हो, हो सके।
देखिए, इसको फौरी तौर पे इस एक ही आ, जो क्या देखें जनरल election के अलावा हल क्या, आप मुझे बताएं ना, ये जो अनस्टेबिलिटी है ये बड़ा डेंजरस होता जा रहा है।
हम्म
उसकी वजह माशी तौर पे देखिए, अगर माशी तौर पे मुल्क आ, को डैमेज होता जाएगा ना तो ये ज्यादा डेंजरस है बनस्बत पॉलिटिकल।
हम्म
उसकी वजह देखें ना, आ, एक आ, जो माशी बदमस्त वो है ना, वो ज्यादा प्रॉब्लमेटिक है, क्योंकि उसकी वजह कि फिर हम संभल लेते
जी हाँ, मुआशी तौर पर अगर मुस्तहकम होंगे तो कुछ चैलेंज का मुकाबला भी कर सकेंगे।
हैं।
इस वक्त तो हमारे मुआशी हालात ऐसे हैं कि हम डॉलर को सत्तर रुपए बढ़ा के बीस रुपए कम करके खुश हो रहे हैं सर।
हाँ, वो, वो इसमें कुछ आ, मतलब खुद पर कोई खास बात नहीं।
बहुत बहुत शुक्रिया महमूद मौलवी साहब हमारे साथ मौजूद थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा और winning candidate N A two forty five के। महमूद महमूद साहब आपके वक्त का शुक्रिया। जहांगीर साहब आपकी तरफ आता हूं, जो कुछ गुफ्तगू की है मैं चाहूंगा इसको समराइज करें, फिर इस्लामाबाद के जो मामलात हैं उसकी तरफ हम रुख करेंगे।
जी जी देखिए, सबसे अहम बात जो मुझे लगी, इन्होंने कहा बड़ी पॉजिटिव अप्रोच से इन्होंने बात की कि अमन व अमान होना चाहिए, पार्टियों में जो है वो कुर्बत होनी चाहिए, सियासी सरगर्मियाँ होनी चाहिए, एक टेबल पे आना चाहिए इनको, ये सारी चीज़ें। लेकिन हमारे पूरे सियासी जो ढांचा है, नहीं कल्चर नहीं है, उसमें जुल लिसान, वो शख्स जो दो ज़ुबान का हो, अभी इनका लीडर, और ये ये तो अभी नए नए हैं ना, आज तो वो बात भी नहीं करना चाहिए, इनके लीडर को भी चाहिए कि इस इस हद तक ना जाए कि सारे जो है ना ब्रेक एंड क्रैक्स में पड़ जाए चीज़ें।
कल्चर नहीं है सर, ये, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है जहांगीर साहब।
नहीं, ऐसा आप भी तो करें ना, आपके मौलवी साहब तो मौलवी जैसी बातें कर रहे हैं, और अब उधर क्या उधर क्या बातें हो रही हैं वो भी तो देखें, वो उसको उनको भी अपने लीडर को भी तो रोकें।
मैं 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 चाह तो रहा था ब्रेक के बाद इसके ऊपर जाऊं, लेकिन ये आपने एक बड़ा एक खूबसूरत तार छेड़ दिया। मुझे एक बात बताएं कि हमारे यहाँ जब कुछ कुव्वतें नहीं चाहती कि आप मेन स्ट्रीम की सियासत में हिस्सा लें, लेकिन आप अपनी जिद पे कायम रहते हैं, तो कहीं ना कहीं इस तरह के सिनेरियोज क्रिएट होते हैं। और हमने देखा कि इससे पहले मुख्तलिफ सियासी रहनुमा जो कि एक इशारे पे पूरे पूरे शहर को मफलूज कर दिया करते थे, पूरी पूरी कौम को एक जगह पे इकट्ठा कर दिया करते थे, वो जब प्रेशर उनके ऊपर पड़ा तो उनके मुंह से भी ऐसे अल्फाज निकले, ऐसे लफ्जों की अदायगी हुई जो उनके लिए मुश्किलात का शिकार बनी। क्या यही स्ट्रैटेजी इस वक्त खान साहब के लिए इंप्लीमेंट करने की कोशिश की जा रही है कि कोशिश की जा रही है कि ज़हनी दबाव, इंतशार इतना बढ़ाया जाए कि खान साहब अपने जलसों जुलूसों में कोई ऐसा स्टेटमेंट, कोई ऐसा रद्द अमल दे जाए कि फिर खान साहब उससे यू टर्न भी ना ले सके?
देखिए, ये मुआशी तौर पर तो इतनी बुरी हालत है कि ये डायरेक्टली लड़ नहीं सकते, इसको बंद नहीं कर सकते, बड़ी बड़ी नपी तुली। अब ये क्या करते हैं, ये जो माउथ फायर खोल देते हैं, ये नहीं देखते कि इससे भी आग लगती है, इससे भी आशियाने जलते हैं, इससे भी तबाही होती है।
हाँ।
कोई करेक्टर होता है, कोई आप देखें कि कितनी नाजुक डाली पे आप बैठे हुए हैं और उसका आप आप जो है उसको हिलाए जा रहे हैं, काटे जा रहे हैं, किसी खबर तो ले आप कि इसके नतीजे में क्या हो गया। वो जो चाहते कह देते हैं।
हम्म
इमरान खान साहब इस हद तक बढ़ जाते हैं कि ऐसा लगता है कि पूरा जो है ना घर हिला के रख दिया उन्होंने, ये पूरा पाकिस्तान, अब इसके नतीजे में क्या होगा।
हम्म
इससे प्रेशर तो दूसरी की तरफ आएगा, वो प्रेशर घबरा के वो आप पे प्रेशर डालना चाहिए या वह। अभी देखिए सैलाब की हालत है, सत्ताईस जो है अजला में है, सारी बातें इनकी कुर्सी की, जीत की, खुशी की, मिठाई की। ये भी अभी कह रहे थे कि मैं अच्छे मार्जिन से एक तरफ जीता हूं, और वो मायूसी, ये इनमें एक अच्छी बात थी कि ये कह रहे थे कि यार मजा नहीं आया, कम मार्जिन से जीता।
ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, बहुत ये
ये शायद ये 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 मुझे अच्छा लगा मुझे।
ये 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 पॉजिटिव नोट है और और यही कल्चर है, ये कल्चर होना चाहिए किसी भी सियासी वर्कर।
ये मिठाई के बदले इन्होंने ये अच्छी बात कह दी कि भाई आप ये भी तो इंसाफ भी तो करो कि इतने कम मार्जिन के बाद भी आप इतने खुश हो, तो आपको दुश्मनों को हराने में खुशी है या अपने जीतने की खुशी है कि आपको कॉन्फिडेंस दिया मिला।
जहांगीर साहब बहुत खूबसूरत बात, लेकिन मुझे ब्रेक का, का कहा जा रहा है, ब्रेक लेते हैं क्योंकि ब्रेक के बाद जब हम लौटेंगे इस्लामाबाद में इस वक्त बहुत कुछ हो रहा है, पाकिस्तान के दारुल खिलाफा में इस वक्त बहुत सी चीजें हो रही हैं जो कुछ मंजर आम पे हैं और बहुत कुछ मंजर आम से ओझल हैं। इसके ऊपर हमारे सीनियर सहाफियों को तजज़िया भी लेंगे और जानेंगे कि आखिर में ये जो मामलात कहाँ सेटल होते हुए नजर आ रहे हैं। ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक के बाद हाजिर हो।
आप देख रहे हैं the Daily Show with Munir Memon.
आप देख रहे हैं the Daily Show with Munir Memon.
Programme में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। इस वक्त जरा रुख करेंगे कि पाकिस्तान के दारुल खिलाफा में क्या कुछ हो रहा है। एक सिनेरियो है जो मैं प्रेजेंट कर देता हूं मफरूजे की बुनियाद पे कि कहा यह जा रहा है कि इस वक्त तमाम तर कुव्वतें इमरान खान साहब के खिलाफ नजर आती हैं। इस वक्त पाकिस्तान के बड़े जय्यद जर्नलिस्ट इस वक्त खान साहब की मौजूदा सियासत से, तर्ज सियासत से ज्यादा मुतमईन, ज्यादा खुश नजर नहीं आते। इस वक्त हवाओं का रुख भी खान साहब के बरखिलाफ नजर आता है। इस वक्त वो मीडिया हाउसेज जो खान साहब के मौकफ को अवाम तक पहुंचाते हैं, उनके ऊपर भी मुश्किलात का शिकार है। वो सहाफी हजरात जो कि खान साहब के साथ कुछ कुर्बत रखते हैं, जो खान साहब के कभी करीब हुआ करते रहे, उनके लिए भी इस वक्त मुश्किलात बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। ये सारा कुछ हो रहा है, इसमें एड ऑन कर लें फॉरेन फंडिंग केस की बात की जाए, इसमें बात कर लें खान साहब को नाअहल करने की बात कर लें, इसमें बात कर लेते हैं शहबाज गिल साहब की गिरफ्तारी को भी जोड़ लेते हैं। लेकिन इन सब के बावजूद एक सवाल मेरा यह है कि जहां पे इतना कुछ हो रहा है वहां पे खान साहब अगेन इतने बड़े जलसे करने में कैसे कामयाब हो रहे हैं? कल कराची में खान साहब की आमद के बगैर ये कहा जाता रहा कि साढ़े तीन साल में कराची के लिए खान साहब ने कोई बड़ा काम ना किया, कराची ने खान साहब को बहुत कुछ दिया, लेकिन खान साहब ने शायद उस तरीके से कराची का ख्याल ना रखा। फिर भी खान साहब ने एक जलसा भी ना किया, उसके बावजूद कराची ने बड़ी तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट्स देके बहुत कॉम्प्रिहेंसिव विक्ट्री दिलाई। लेकिन जब इतना ही कुछ है तो ये खान साहब के खिलाफ जा रहा है या खान साहब के लिए हक में जा रहा है? ये जो मुश्किलात खड़ी की जा रही हैं, क्या इस मुश्किलात के खड़ी करने का मकसद कहीं यह है कि खान साहब को मेन स्ट्रीम सियासत से बाहर कर दिया जाए या खान साहब को फिर से उरूज की और शोहरत की बुलंदियों तक पहुंचा दिया जाए? सलमान साहब, आपसे शुरू करते हैं।
देखें, वैसे तो ये रिवायत है, कोई नई बात नहीं है। जैसा आपने इंट्रो में जिक्र किया था सहाफ़ी बरादरी का, अब इससे कबल जब पी टी आई की Government थी तो आ, हमने ख़ुद देखा था कि मोहसिन बेग साहब और मुतीउल्लाह जान साहब, अबसार आलम साहब ये अताब में आए थे। फिर अब जो है साबिर शाकिर साहब और अरशद शरीफ साहब और दीगर सहाफ़ी आ रहे, तो ये एक रिवायत है। मगर ये कि मैं समझता हूँ इस वक्त जो सूरत हाल, जो नैरेटिव पॉलिटिक्स है, जो इक्विलिब्रियम इस तरह,
इस तरह की रिवायत नहीं है, इस तरीके की रिवायत नहीं है सलमान साहब कि एक सहाफी अपना काम करके दस बजे स्टूडियो से निकलता है तो वो घर नहीं पहुंचता। इस तरह की रिवायत भी नहीं है कि जब एक सहाफी अपनी रिपोर्टिंग, अपना तज्जिया देता है और ये तमाम तर मामलात को कवर करते हुए जब गुफ्तगू करे फिर भी उसके उसको ब्लैकआउट कर दिया जाए, मीडिया हाउसेस को कोर्ट्स की ऑर्डर्स के बावजूद भी रिज्यूम ना किया जाए, तो इस तरह की मामला तो फिर मुझे मुझे याद आता है दो हज़ार सात आठ का दौर, जो मार्शल लॉ का दौर हुआ करता था, जिसमें मीडिया को आजादी मिली और फिर पाबंदी भी वैसे ही मिली।
देखें, यकीनन ये ब्लंडर मिस्टेक्स है जो मौजूदा Government कर रही है, और ये जितनी ज़्यादा ये एक्टिविटीज़ इस तरह की करेंगी, इससे पॉपुलैरिटी में ये अज्यूम कर लिया है। जैसे कि आपने कहा कि इमरान खान साहब ब्लंटली हर जो बहुत सारी बातें कर जाते हैं जिसकी वजह से प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती हैं, लेकिन चूंकि सामने की मिस्टेक्स इतनी ज़्यादा हैं कि वो बजाय वो गलतियां जो मिस्टेक्स वो इमरान खान साहब उसको और फ़ायदा हो जाता है। तो ये मौजूदा हुकूमत को सोचना चाहिए, रियलाइज़ करना चाहिए। जैसे शहबाज गिल साहब का वाक़या है, जिस तरीके से उसको उन्होंने हैंडल करा है, इससे कबल भी कुछ जर्नलिस्ट के साथ जिस तरह का सलूक है, तो ये उनके अगेंस्ट जा रहा है। मैं समझता हूँ कि उन्हें फोकस करना चाहिए अपनी परफॉर्मेंस में, बजाय इसके, क्योंकि ये बातें मजलूम बना रही हैं पी टी आई को, और पी टी आई का ग्राफ यही इसकी मिसाल कल सबसे बड़ी है कि लैंड स्लाइडिंग विक्ट्री कराची में उन्होंने हासिल की है और मोर देन डबल का मार्जिन से उन्होंने शिकस्त दी है। ये आइंदा election में भी ऐसे ही सूरत हाल बन सकती है।
जहांगीर साहब, एक शेर आपको पता मुझे बड़ा पसंद है, हैं कवाकिब कुछ नजर आते हैं कुछ, देते हैं धोखा ये बाजीगर खुला।
जी जी, अच्छा हाँ देखिए बाजी खुला।
धोखा कौन दे रहा है और बाजीगर कौन है?
देखिए, अगर वो बाजीगर है और वो धोखा दे रहा है और लोग धोखा खा रहे हैं तो उनको खा लेने दो। उतनी तमीज़ के आप उनको तमीज़ कराना चाहते हैं। भाई हर शख्स धोखा दे रहा है जो इख्तदार से मफाद से चिमका हुआ है, जब चिमटा हुआ उसका एक ही हदफ है यार।
मैं एक चीज और रिफ्रेश कर, मैं माजरत एड ऑन कर, ये तमाम जो कुछ हो रहा है जो खान साहब के अगेंस्ट बज़ाहिर नजर आ रहा है, क्या ये ऐसा ही है या खान साहब अपनी सियासी बसीरत से, मुझे अंदाजा है आप जिस अंदाज से देख रहे हैं, उसको फायदा उसको फायदे में तब्दील कर रहे हैं?
जी जी देखिए, हाँ जी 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 देखिए, ये हथकंडे होते हैं सियासी, ये ये बारह लोग भी यही कर रहे हैं, ठीक है ना, है।
मुझे गुस्से से देखा है आज आप आपने मुझे देखा गुस्से से वैसे आज।
हाँ, मैंने कहा ये बसीरत क्या है यार, इनसाइट, अगर इनसाइट नजर आ रही होती तो मुल्क के मफादात भी नजर आते हैं, इसकी इख्तिसादी हालत भी नजर आती है, और जो है उसके सामने ये बारह लोग इससे बारह पार्टियां घबराई हुई हैं, इसे बड़े जज्बाती तौर पर ये हमारी नफ्स को जान गए या जो है वो उनको रखा गया है इस तरह। अगर islam से वाबस्तगी है हम पागल हो जाते हैं। इन्होंने भाई ये भी कह दिया कि ज़रा टच दे देना, ठीक है ना भाई, ये टच भी आ गया। अब जो है हम जिस चीज़ों को चाहते हैं, इस्टेब्लिशमेंट को हम हमेशा अच्छी नज़र से तो देखते हैं ना, इस तरह के वो हमारे पासबान हैं, हमारी जा, जा, जान निसार हैं, सब कुछ है, लेकिन सियासत में उसके रोल को पसंद नहीं किया जाता। उसी उससे भी जो है इन्होंने जज्बाती जो खेल खेलने की सूरत हाल पैदा हो गई। और दूसरी बात ये कि ये ऑनेस्ट है, ऑनेस्ट है। अब ऑनेस्ट एक ऐसा मफरूज़ा है कि आप मुझे ऑनेस्ट कह, कह सकते हैं, डिसऑनेस्ट भी कह सकते हैं, और मैं भी। ये तो एक तजरीदी चीज़ है ना जिसको कोई आप कॉल, हाँ जैसे अब ये जब चीज़ें ये भुट्टो साहब में भी ये फन था कि वो नफ्स जानते थे और नफ्स की वजह से वो गए, लेकिन उनको ये नहीं मालूम था आगे चल के कि जो चीज़ें आएंगी और जो जो उस सफाकी के साथ जो कुछ भी हो रहा होगा, फिर वहाँ कोर्ट भी बदनाम हुई, उसको भी उसको भी कहा कि वहाँ एसेसिनेशन हुआ, कोर्ट में हुआ, जो कत्ल हुआ उनका कोर्ट के थ्रू हुआ।
हम्म क्वालिटेटिव है, क्वांटिटेटिव नहीं है। हम्म
अब मानते भी और एतराफ़ भी किया गया एक जज की तरफ से, उसने खुद एतराफ़ किया जो बेंच में मौजूद थे।
हम्म बिल्कुल हुआ।
तो अब आप ये देखें कि देखें जज्बात से न खेलें, ये तो जज्बात से खेल के गुजर गए और शायद इनको इख्तिदार भी न मिले। अगर कहीं आपको पसंदीदगी मिले तो आप एक जो एक तदब्बुर होता है, ना मोमिनाना फरासत होती है, उसमें बड़ा कंट्रोल और बड़ा सब्र, वो नहीं है ना इनमें।
साहब साहब ये बताया ना कि इस वक्त इस वक्त सर मुझे ये बताएं, वो, वो तो ये पाकिस्तान की सियासत में बहुत समय नहीं देखने में आया, लेकिन मुझ नहीं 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 मैं मैं एक सवाल
नहीं, आप दूसरों की मिसाल देके जनाब पैरल एग्जाम्पल डाल के आप किसी को जस्टिफाई नहीं कर सकते कि वो गुंडा है।
सर, हमारी सियासत एप्पल टू एप्पल होती है या फिर आई फॉर एन आई होती है?
आप ये तो एक बात ये बताएं कि ये तो कौम के हीरो बने जा रहे हैं, आज भी इन्होंने election जीत लिए हैं, बड़ी कामयाबियां समेट रहे हैं और लोग नाचते हुए नजर आए मुझे, बच्चा बच्चा इतने बूढ़े से लेके इतना जो जो उनके नगमे बजते हैं उस पर थ्रिल होती है।
सर मैं यही तो सवाल कर रहा हूं, सवाल मेरा यही है
भाई पागल कहीं तो
सर मुझे ये बात बता दें, अगर इस मौके पे खान साहब को गिरफ्तार करने के लिए क्या मौजूदा हुकूमत या मौजूदा वफाकी हुकूमत कोई इकदाम उठाएगी या कहीं ना कहीं वफाकी हुकूमत की कोशिश होगी कि फिर कोर्ट्स का रास्ता अपनाया जाए, वहां से खान साहब अगर नाअहल हो जाए तो फिर अपना एक्शन।
भाई ये फोबिया है, ये फियर एंड फोबिया है, ये इनका डर है कि अगर हमने कहीं इसको डरा के नहीं रखा और इसको पीछे ढकेला नहीं, इसके असाब पे सवार नहीं हुए।
ये धकेलने का ये धकेलना होता है कि तीस हजार वोट से आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लीड कर रही है।
भाई मैं मैं उनके अक्ल को क्यों जो है सलाम थोड़ी कर रहा हूँ, मैं तो उनको भी बोल रहा हूँ कि जो खेल खेल रहे हैं उसके नताइज क्या निकलेंगे। वो तो मैं तो जनरल election का नतीजे की तरफ जा रहा हूँ ना। तो ये बेवकूफ़ी है, पाकिस्तान से बुनियादी तौर पर पाकिस्तान की तबाही है और बेइंतहा। अब आप ये देखें, वो तो उसने डेट भी मुकर्रर कर दी जो आप कह रहे थे, I am F ने डेट भी मुकर्रर कर दी कि ये जो इसकी कीमतें हैं बिजली की वो कब बढ़ेंगी।
हम्म
वो एक एक दो दिन पहले इधर उधर नहीं कर सकते थे। हम तो देख रहे हैं ना यार, बचाना होता तो इधर कर लेते हैं। वो उसको तो डिक्टेशन, सुपर डिक्टेशन, ये भाई हिलना ही नहीं है। सिर्फ आप ऐसी गुलामी में आप क्या करेंगे और ये क्या करेंगे, जज्बात से खेलेंगे।
ये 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 बड़ा इंपॉर्टेंट ये बड़ा इंपॉर्टेंट है,
ये भी खेल रहे हैं, ये भी खेल रहे हैं, ये बारह भी खेल रहे हैं, तेरहवें ये। अब इनको चाहते हैं कि वो जो है वो इनको प्लेयर बना दिया जाए ग्राउंड से बाहर खड़ा रहने वाला। यही है बात।
कौन ग्राउंड से बाहर खड़ा है कौन नहीं है, ये तो यकीन तौर पे जनरल election से फैसला भी करेंगे, लेकिन एम्पायर के साथ ताल्लुकात अच्छे हो जाए, ये सबकी ख्वाहिश हो सकती है।
नहीं, ये उनकी ख्वाहिश बता रहा हूं मैं। हाँ,
सलमान साहब,
ये तो चीख चीख के कह रहे हैं एम्पायर कहाँ चला गया। जी आप बता रहे
सलमान साहब
मैं समझता हूँ मैं समझता हूँ कि अभी जो भी सूरत हाल है वो फेवर में जा रही है। जो चीज़ एक्सेप्ट
सर मुझे बताएं कि खान साहब की गिरफ्तारी की कोशिश करती हुई नजर आती है आपको वफाकी हुकूमत?
ब्लंडर मिस्टेक होगी अगर इस तरह की चीज़ें होंगी, क्योंकि हमारी रवायत है मजलूमियत पर ही पार्टियां जीतती हैं। पीपल्स पार्टी जीतती आई है हमेशा, मजलूमियत पर जीतती आई है, दो दो तीन दफ़ा बल्कि हमेशा मजलूमियत की बेस पर जो है वो जी मजलूमियत
ऐसा करेंगे नहीं, वैसे अगर करेंगे तो सही कह रहे हैं सलमान साहब, यही होगा,
राना सनाउल्लाह साहब वजीर दाखिला हैं, अब अब मैं मजीद कुछ नहीं कह सकता।
जी वो मिस्टेक्स कर रहे हैं, मिस्टेक्स का है। मैं और रियलाइज़ करा है उन्होंने, आज अचानक ही बेल दे दी गई जिसकी कोई एक्सपेक्टेशन नहीं, क्योंकि हाई कोर्ट ने तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कह दिया था कि हमारे पास आप बेल के लिए क्यों आ रहे हैं, हमारे पास आपके पास आप इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में जाएं, लेकिन फिर भी बेल मिल गई है।
तो फिर नतीजा भी वही निकलेगा।
तो बहरहाल मिस्टेक्स है, मैं समझता हूँ ये सारी चीज़ें अभी ब्लंडर मिस्टेक्स होंगी, और वो गलतियां जो जेन्युइनली खान साहब ने की हैं वो भी उस पर भी पर्दा पड़ रहा है इस तरह से, उनको तो फायदा पहुंच रहा
हाँ, ये
ये अहम बात है, अहम बात, फायदा तो
है। <laughs> जी हाँ, उस पर भी पर्दा पड़ रहा है। यानी इनकी मिस्टेक्स जो है ये रियलाइज करें भाई, कुछ अपने पास बचा के रखें, कुछ वेपन्स बचा के रखें, क्योंकि पॉलिटिक्स की फ्लक्चुएशन रहती है। जो हालात इस वक्त जियो पॉलिटिकल सर्कमस्टांसेस हैं, जो माशी हालात हैं, आगे जाके जो भी हुकूमत आएगी फंस सकती है, वहां के लिए कुछ अपना
इन
मुझे फाइनल कमेंट दे दे, आखिरी एक मिनट रहता है, मैं चाहता हूं ये बताएं, पंजाब में इस वक्त सिचुएशन ये है कि मुस्लिम नून के जो सीनियर रहनुमा है वो पंजाब की हदूद में नहीं जा रहे, तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा है वो इस्लामाबाद की हदूद में नहीं जा रहे, ये अजब तकसीम नहीं नजर आ रही?
रखें। देखें जी, बड़ी अजब अजीब सूरत हाल है, एक अनसर्टेनिटी क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन ये है कि मौजूदा हुकूमत सिमटते सिमटते इस्लामाबाद तक आ गई है, और आखिरी मेरा ख्याल है अब जो तैयारी है वो इस्लामाबाद पर हमले की तैयारी है। जो भी महमूद मौलवी साहब ने भी कहा कि मुझे जनरल election जो है वो अनकरीब नज़र आ रहे हैं। यही वजह थी कराची में कल लो टर्न आउट रहा है। लोगों की एक्सपेक्टेशन यही है कि आखिरी जो अब बिल्कुल
आपको लगता है जनरल election जल्द नजर आएंगे एक सौ पच्चीस इस्तीफे होने के बावजूद? एक सौ पच्चीस इस्तीफे आप दे चुके स्पीकर के हाथ में, और वो जब चाहेगा इस्तेमाल करेगा, जैसे उसको लगेगा इनकी अददी अक्सरियत बढ़ जाएगी, फिर वो आठ इस्तीफे कबूल हो जाएंगे, फिर election, फिर इस्तीफे, फिर election.
बिल्कुल
सर ये हो रहा है,
ब्रदर, इस पे भी केस चल रहे हैं, नौ जो एक्सेप्ट किए गए उसकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं कि नौ आपने कैसे एक्सेप्ट कर लिया, आपको एक सौ पच्चीस करना चाहिए था, ये नौ की क्या, उस पर केसेस चल रहे हैं, उस पर भी केसेस चल रहे हैं।
पिक एंड चूज हुआ।
यानी कंफ्यूजन दर कंफ्यूजन दर कंफ्यूजन दर, कोई भी चीज आप क्लैरिटी से इस वक्त कह नहीं सकते।
जहांगीर साहब, जहांगीर साहब फाइनल कमेंट मैं चाहूंगा जरा इसके ऊपर जरूर कमेंट कर दें।
जी जी
भाई देखें, कोई क्लैरिटी ऑफ माइंड इन लोगों में मौजूद नहीं है, इतने सारे लोग हैं, और हाँ वो तो इधर भी है, लेकिन वो ये चाहते हैं कि ये जो एक सौ पच्चीस में से जो है कुछ तो मंजूर कर लिए गए, बाकी गोटों की तरह खेले जाएं, कब पीटें कब हटाएं, किससे किसका मफाद है, किसको इधर ले लें, किसके हॉर्स ट्रेडिंग हो जाए, कुछ हो जाए।
सर हर तरफ कंफ्यूजन है,
ये भाई हॉर्स मिसाल के तौर पर टूट के इधर आ सकते हैं ना, अभी तो इस्तीफा ही दे रहे ना।
हॉर्स ट्रेडिंग हो सकती है इससे। मतलब आप ये आप ये कह रहे हैं
अगर आपने उनसे कहा कि भाई आप इस्तीफा हम आप मंजूर करते हैं, आप इधर आ जाए, अरे election की ऑफर जो है ना, अभी मसला ये है कि इतना मतलब वो गंभीर सूरत हाल है ना, गंभीर सूरत हाल है, और ये गंभीरता जो है ना अवाम पर आ रही है, सबसे बड़ा दुख ये।
कि इस्तीफा मंजूर नहीं करते आप इधर आ जाए अगले election में। ये ये दुख की बात है। और मैं प्रोग्राम को क्लोज करने से पहले ये बात करता चलूं कि इस वक्त तमाम तर निगाहें, तमाम तर निगाहों का मरकज election सियासत नजर आती है। हालांकि पाकिस्तान में इस वक्त तीन सूबों में सैलाबी कैफियत है और खासतौर पर बलूचिस्तान, सिंध के इलाकों में जिस हद तक तबाही देखी जा रही है, यकीन जाने कि किसी भी पाकिस्तानी अगर वो मंजर देख ले तो फिर उसका दिल खून के आंसू रोता है। लेकिन पाकिस्तान में इवेंट्स इतनी तेजी से डेवलप होते हैं, चीजें इतनी तेजी से तब्दील होती हैं कि हर दो घंटे में एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आ जाती है और फिर अवाम उसके पीछे लग जाती है। हम रूट कॉज तक नहीं पहुंच पा रहे और ये असल वजह है आज हमारी तबाही की। हमें अपने लोगों को बचाना है, उन्हें मुश्किलात से निकालना है और यही पाकिस्तान का मकसद था, यही फलाही मुमलिकत का मकसद था और यही हमारी दुआ है। उम्मीद करते हैं आपको आज का प्रोग्राम पसंद आया होगा। मैं अपने दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया अदा करता हूं, जहांगीर साहब आपका कि आप तशरीफ लाए और सलमान साहब आपका कि आप दोनों आप भी तशरीफ लाए, और उम्मीद करते हैं आपको प्रोग्राम पसंद आया होगा। अपने मेजबान मुनीर मेमन को इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।
आप देख रहे हैं the Daily Show with Munir Memon.